Dream11 में कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे चुने? 99% लोग नहीं जानते हैं कि कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन कैसे किया जाता है। मेगा ग्रैंड लीग में 100% captain vice captain perfect होनी चाहिए, तभी आपकी टीम रैंक कर सकती है। कभी-कभी आप देखते हो वैसे लोगों का टीम भी रैंक वन पे आ जाता है ग्रैंड लीग में, जिनके टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन परफेक्ट रहते हैं, जबकि उनके टीम में एक आध प्लेयर सही परफॉर्म भी उस मैच में नहीं करते हैं, फिर भी उनका टीम रैंक वन पर आ जाता है। जबकि आप कैप्टन वाइस कैप्टन का रिसर्च करोगे तो आप बाकी प्लेयर का भी सही से पता लगा पाओगे कि आज के मैच में किस किस प्लेयर का परफॉर्म आ सकता है, क्योंकि टीम चाहे आप जितना भी बेस्ट बना लो, आपके कैप्टन वाइस कैप्टन परफेक्ट नहीं जाएंगे तो आपकी टीम कभी भी टॉप नहीं कर सकती है। जबकि कैप्टन वाइस कैप्टन आप भी कभी-कभी परफेक्ट चयन कर लेते होगे, लेकिन आपकी टीम में कई सारे प्लेयर फ्लॉप हो जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को मेगा ग्रैंड लीग का ऐसा बेस्ट ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप कैप्टन वाइस कैप्टन का सही से चयन कर पाओगे। आप 80 से 90% तक सही से कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन कर पाओगे। और जब आप कैप्टन वाइस कैप्टन पे इतना ध्यान दोगे तो आप बाकी प्लेयर को आसानी से पकड़ सकते हो कि आज के मैच में कौन-कौन से प्लेयर परफॉर्म कर सकते हैं। जबकि बहुत सारे लोगों का माइंड सेट बना हुआ है कि मैं ग्रैंड लीग को कभी विन कर ही नहीं सकता, ग्रैंड लीग में बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन होता है। तो मैं कहता हूं कि ग्रैंड लीग में जीरो परसेंट कंपटीशन होता है। भीड़ देख रहे हो कि एक करोड़ से डेढ़ करोड़ लोग हैं, लेकिन आप हमेशा टॉप में देखते हो, टॉप हंड्रेड की बात करता हूं, कभी भी आपको दो चार लोग से ज़्यादा नहीं दिखेगा। अक्सर आप रैंक वन पे एक ही लोग को देखोगे। तो जो टॉप में होते हैं उनका कोई कंपटीशन ही नहीं होता है। उसके लिए आपको टीम का एसईओ करना होता है, जिसमें आपको कई सारे लॉजिक और ट्रिक को सही से इस्तेमाल करना होता है। जबकि हमने पिछले वीडियो में कहा था कि आप दोनों टीम के कंपेयर के हिसाब से आप कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन कर सकते हो। जैसा कि स्ट्रॉन्ग और वीक टीम के बीच मैच है, स्ट्रॉन्ग टीम पहले बैटिंग करेंगे तो इनके बॉलर इंपोर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे रन कम बनने वाले हैं और विकेट ज़्यादा गिरेंगे। तो विकेट ज़्यादा गिरेंगे तो बॉलर को विकेट मिलेगा, कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन बॉलर बनेंगे। लेकिन बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि भाई मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से बॉलर को बनाऊं उसका डिसाइड नहीं कर पा रहा हूं, तो इसका भी सीन क्लियर कर दूंगा। साथ में ये भी बताया था कि स्ट्रॉन्ग टीम के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को ही ले और मिडिल के बैट्समैन को ड्रॉप कर दे। तो इस तरह से आपको फ्लॉप बनाने हैं। और यहाँ पे बॉलर का कंडीशन भी समझाया था कि कौन से बॉलर स्टार्टिंग में बॉल करेंगे और कौन से डेथ में करेंगे, किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनानी चाहिए। तो देखो स्टार्टिंग में दो तरह के बॉलर होते हैं, एक बॉलर होते हैं जो कि स्टार्टिंग में भी बॉल करते हैं और डेथ में भी बॉल करते हैं, जबकि एक बॉलर होते हैं स्टार्टिंग में बॉल करते हैं जबकि मिडिल में ख़त्म कर देते हैं। अगर दोनों बॉलर स्टार्टिंग में बॉल करने हैं करेंगे और डेथ में करेंगे तो वैसे बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनानी है। बस यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है मिडिल के बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, क्योंकि वीक टीम है तो हो सकता है बीस ओवर का मैच है, पंद्रह ओवर में ऑल आउट हो जाए, तो जो डेथ के बॉलर हैं वो डेथ में बॉल करेंगे ही नहीं, स्टार्टिंग में दो ओवर कर कर उनका ख़त्म हो जाएगा कहानी।
तो वहाँ पे स्टार्टिंग में चाहे कितना भी वीक टीम हो, स्टार्टिंग के बैट्समैन अच्छे होते हैं तो स्टार्टिंग में विकेट थोड़ा कम गिरता है, मिडिल में बहुत ही ज़्यादा थोक में विकेट गिरता है। तो इसका मैं प्रूफ के लिए आपको कई सारे मैच का स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग एक लाइक ज़रूर कर देना, आपके एक लाइक से काफ़ी मोटिवेट मिलता है। मैं इसी तरह का ग्रैंड लीग से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक वाली वीडियो लाता हूँ जो कि प्रैक्टिकली नॉलेज रहता है और बहुत ही सिंपल वे में आप आसानी से समझ सकते हो और आप आसानी से बेस्ट टीम बना सकते हो। आप जब टीम बनाओगे ये सारे लॉजिक को लगाकर देखना आपकी पहले से बेस्ट रैंक भी आएगी और आप कभी टॉप भी कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, बिना स्किप किए शुरू से अंत तक वीडियो को जरूर देख लेना। और जो अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए है, चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको सीधा नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है वो है मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना, क्योंकि टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट रहते हैं वो तो बताया ही जाता है। आपको कोई भी गिव अवे देना हो वो भी टेलीग्राम पे ही दिया जाता है। साथ में स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड होती है। आप जैसे ही टेलीग्राम ज्वाइन करोगे आप ये समझो आपकी जीत की जर्नी स्टार्ट हो गई। आप स्क्रॉल करके मेरी टीम भी देख लेना किस लेवल की टीम रहती है। आप स्मॉल लीग को तो यूं ही अपने ओपोनेंट को आसानी से हरा सकते हो। तो टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट से ही ज्वाइन होना, क्योंकि मेरे नाम से बहुत सारे लोग फ्रॉड चैनल भी बना रखे हैं जो कि आपसे पैसे भी मांग सकते हैं। आप
आप मेरे टेलीग्राम लिंक से ही टेलीग्राम ज्वाइन करना, जहां आपको फ्री में टीम प्रोवाइड होती है।
और हाँ, यहाँ पे मैं हर एक मैच को कवर नहीं करता हूँ, क्योंकि जो इंटरनेशनल गेम होते हैं और जो डोमेस्टिक मैच होते हैं वो बड़े मैच को ही कवर करता हूँ। जैसे कि अभी आईपीएल आने वाला है तो आईपीएल में बहुत ही धमाका होने वाला है, तो मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब बात आती है कि आखिर प्लेयर का चयन करें कैसे। दोनों टीम का 22 प्लेयर है और अपने टीम में 11 प्लेयर होनी चाहिए। तो सबसे पहले 22 प्लेयर को आप तीन पार्ट में डिवाइड करें। जो एक प्लेयर होता है कंसिस्टेंट प्लेयर, जो लगभग सारे मैच में परफॉर्म कर देते हैं। जैसे रिसेंट वर्ल्ड कप खेला गया है तो उसमें रोहित शर्मा हर एक मैच में अच्छा खासा परफॉर्म कर रहे थे। तो देखो प्लेयर का फॉर्म और आउट ऑफ फॉर्म रहता है, दो ही कंडीशन रहता है। बहुत सारे प्लेयर ऐसे रहते हैं जो फिलहाल कुछ दिन पहले अच्छा परफॉर्म किए हैं और रिसेंट में वो आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। तो कुछ प्लेयर ऐसे भी हो जाते हैं जो लगातार फ्लॉप ही चले जाते हैं। जैसे रोहित शर्मा वर्ल्ड कप में लगातार परफॉर्म किए, लेकिन वहीं हम 2023 के आईपीएल की बात करें तो लगभग मैच में ये फ्लॉप ही गए हैं, 50 के ऊपर रन ही नहीं बना पा रहे थे। तो ऐसे प्लेयर को हम ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, जबकि बड़े प्लेयर है, जबकि हम मेगा ग्रैंड लीग खेल रहे हैं तो मेगा ग्रैंड लीग में आप उनचास रुपये लगा रहे हो तो आप उससे ज़्यादा उम्मीद कर भी क्या सकते हो। आपको एक बड़ा अमाउंट चाहिए तो फिर आपको बड़े प्लेयर पर रिस्क लेना होता है। इसके लिए दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन लेकर आऊंगा तो उसमें सीन क्लियर हो जाएगा। अगले प्लेयर होते हैं फ्लॉप प्लेयर और परफॉर्मर प्लेयर। देखो एक प्लेयर ऐसा होता है जो एक मैच में अच्छा खासा परफॉर्म कर देंगे और दूसरे मैच में वो फ्लॉप हो जाएंगे। तो ऐसे प्लेयर जो होते हैं फ्लॉप और परफॉर्मर, तो जो आप टीम बनाते हो, टीम कॉम्बिनेशन बनाते हो ग्रैंड लीग का, तो ऐसे प्लेयर को एक टीम में रखो और एक टीम में ड्रॉप कर दो। तो फिलहाल तो हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर रहे हैं, तो जब जड़ से बात को पकड़ोगे तभी आप क्लियर कर पाओगे। उसके बाद अगला प्लेयर होता है एवरेज प्लेयर। एवरेज प्लेयर होता है कि लगभग वैसे प्लेयर का सिलेक्शन लो रहेगा, लेकिन होता क्या है, 25 से 30 रन घींच तीर कर बना देते हैं, वो अपना ग्रैंड लीग में जगह बना लेते हैं। वैसे या बॉलर है तो एक विकेट तो निकाल ही लेंगे। वैसे बॉलर हो या बैट्समैन हमेशा एवरेज परफॉर्म करते हैं, उससे आप बड़ा टारगेट का उम्मीद नहीं कर सकते हो, लेकिन वो 11 प्लेयर का जो टीम बनता है रैंक वन का, उसमें वो जगह बनाते हैं। तो ऐसे प्लेयर इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसको यूज कैसे करना है, तो इसके दो कंडीशन होते हैं। जैसे कि दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन है तो यहाँ पे तो हम डिसाइड नहीं कर सकते, तो इसके लिए आपको एक और चीज़ देखना होता है। दोनों टीम का जो 22 प्लेयर होता है, 22 प्लेयर को हम तीन पार्ट में बांटे हैं, तो इसका भी दो कंडीशन होता है। एक को हम कहते हैं कंसिस्टेंट प्लेयर जो लगातार परफॉर्म किए हैं, और कंसिस्टेंट प्लेयर को ही सेफ प्लेयर कहा जाता है। वही अगले प्लेयर फ्लॉप प्लेयर या परफॉर्मर प्लेयर को हम लोग ग्रैंड लीग में रिस्की प्लेयर कहते हैं, जिनका सिलेक्शन कभी-कभी हाई भी दिखेगा और कभी-कभी लो दिखेगा। लो कंडीशन में अक्सर परफॉर्म करते हैं और जब हाई हो जाता है तो वो अक्सर फ्लॉप हो जाते हैं, क्योंकि वो प्लेयर ही ऐसा होता है, कभी हाई स्कोर कर देंगे और कभी स्टार्टिंग में ही आउट हो जाते हैं। तो इसलिए ऐसा प्लेयर रिस्की होता है। और एवरेज प्लेयर जो होता है जिसपे किसी का ध्यान नहीं रहता है, जिसको हम लोग ट्रंप कार्ड खिलाड़ी बोलते हैं। और ट्रंप कार्ड खिलाड़ी वैसे प्लेयर को आप विश्वास के तौर पर गारंटी के साथ ऐसे प्लेयर को रखोगे तो ऐसे प्लेयर तो एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं जिनका सिलेक्शन लो रहता है, और ऐसे प्लेयर को अपने टीम में रखते हो तो आपकी टीम अच्छी खासी रैंक करती है। तो यहाँ पे तो फिलहाल कंडीशन था। अब चलते हैं इसको यूज कैसे करना है। तो जैसे कि देखो सेफ प्लेयर या कंसिस्टेंट प्लेयर दोनों टीम प्लेइंग इलेवन लिया हूँ इंडिया की तरफ से, तो यहाँ पे समझाने के लिए है। जैसे कि रोहित शर्मा, ये वर्ल्ड कप का रिकॉर्ड है, तो रोहित शर्मा लगातार हर एक मैच में परफॉर्म किए, तो यहाँ पे सेफ प्लेयर आप बिंदास ऐसे प्लेयर को, एक प्लेयर आपके पास मिल गए, ऐसे प्लेयर को आप बिंदास ट्राई कर सकते हो। उसी तरह केएल राहुल भी है, केएल राहुल का भी लगभग सारे मैच में अच्छा खासा परफॉर्म आ रहा था, तो ये आपका दूसरा प्लेयर हो गया। उसी तरह आप कुलदीप यादव को भी देखोगे, कुलदीप यादव भी आ रहे हैं, तो इसको आप तीसरा प्लेयर। तो पहले आप ग्यारह प्लेयर का चयन करें, उसी में आप देखना कि इनमें कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन कौन है। जैसे कि रोहित शर्मा है, अगर देखोगे लास्ट वाला ये 131 का परफॉर्म छोड़ के इक्यासी और तिरपन, तो ये ओडीआई का है। तो यहाँ पे अगर 50 प्लस ही रन बन रहे हैं, मतलब कि 70 के अंदर रन बन रहे हैं, तो आप कैप्टन वाइस के कैप्टन के उम्मीद नहीं करना, क्योंकि ओडीआई में कोई ऐसा प्लेयर जरूर होता है जो शतक मार जाते हैं या 80 प्लस रन बनाते हैं, तो वैसे प्लेयर को आप ढूंढना होगा। तो जैसे कि ये एवरेज प्लेयर है या कंसिस्टेंट कह सकते हो, तो ऐसे प्लेयर को आप एज ए प्लेयर रख सकते हो। अब देखो पहले लॉजिक पे बात करेंगे, सेफ प्लेयर को ही कंसिस्टेंट प्लेयर कहते हैं। तो जैसा कि इंडिया का प्लेइंग लेवल ले लिया हूं, तो यहाँ पे आप देखोगे सारे प्लेयर का ये रिसेंट परफॉर्म है। तो ये ओडीआई का मैच जो हुआ था वर्ल्ड कप, उसी का परफॉर्म है। यहाँ पे आप रोहित शर्मा को देखोगे तो लगातार हर एक मैच में परफॉर्म किए हैं। तो पहला ये आपका सेफ प्लेयर है, मतलब ग्यारह प्लेयर का आप टीम बना रहे हो, तो ऐसे प्लेयर को आप विश्वास या आप गारंटी के साथ ऐसे प्लेयर को यूज कर सकते हो। हो सकता है कि फ्लॉप हो जाए, क्योंकि यहाँ पे मैच ये क्रिकेट है और क्रिकेट में एक बॉल पे आउट भी हो जाते हैं और एक बॉल पे छक्का भी लगता है, तो इसलिए आप फैंटेसी की टीम बना रहे हो तो आपको थोड़ा रिस्की का बैकअप बनाना होगा। तो यहाँ पे टीम कॉम्बिनेशन बनाना होगा, तीन से चार टीम मान लेते हैं। पहले टीम में हमने इनको सेफ के तौर पर रखा और अगले प्लेयर की बात करें तो उसी तरह के राहुल हैं, के राहुल भी कंसिस्टेंट थे, तो ऐसे प्लेयर को आप पिक करोगे तो आपके पास दो प्लेयर हो गए। उसी तरह आप कुलदीप यादव को देखोगे तो ये भी कंसिस्टेंट है, एक विकेट तो निकाल ही लेते हैं। अभी मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात नहीं कर रहा हूँ, अभी आपको ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करने हैं, तो आप ऐसे प्लेयर को एज ए प्लेयर सेलेक्ट कर सकते हो। वहीं हम रिस्की प्लेयर या सेफ प्लेयर की बात करें तो अब यहाँ पे देखोगे ईशान किशन है, कभी ये अच्छा परफॉर्म कर देते हैं और कभी ये फ्लॉप भी चले जाते हैं, तो ऐसे प्लेयर का रोटेशन होता है। ऐसे प्लेयर को आप गारंटी के साथ तो ड्रॉप नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप प्लेइंग इलेवन का लेकिन आप प्लेयर का बैटल देख लेते हो, सामने वाली टीम कौन है और उस बॉलर के अगेंस्ट इनका परफॉर्म अगर सही नहीं है, अगर कुछ बॉल में इनको ज़्यादा बार आउट किया है, तो ऐसे प्लेयर को आप इग्नोर करके आप फ्लॉप प्लेयर बना सकते हो। नहीं तो अगर उस तरह का परफॉर्म नहीं मिलेगा तो आपको टीम कॉम्बिनेशन बनाने की ज़रूरत होगी और ऐसे प्लेयर को एक टीम में रखो, एक टीम में ड्रॉप कर दो, तो इसको आप रिस्की भी कह सकते हो। वैसे सामने वाला टीम कौन है उस पर डिपेंड होता है, क्योंकि टीम कंपेयर जरूरी है। अगर सामने वाला वीक टीम है, पहले बैटिंग करते हैं तो आप ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन चेस करते हैं तो सामने वाला रन कम बनाएंगे तो उस कंडीशन में ये आसानी से रन बना देंगे, तो उस कंडीशन में आप विश्वास के तौर पर ऐसे प्लेयर को आप सेफ में ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर बराबरी का टीम है तो उसमें आप देख लेना टीम कॉम्बिनेशन में अलग अलग तरीके से आप यूज कर सकते हो। अब आती है कैप्टन वाइस कैप्टन की बात, तो जैसे कि के राहुल है, के राहुल जैसा कि हमने देखा पांच मैच में सिर्फ एक मैच में ही कैप्टन बना, उसी तरह रोहित शर्मा का भी पांच मैच में एक मैच में या दो मैच में ही कैप्टन बना। वैसे अगर ये ओडीआई का मैच था इसलिए आपको परफॉर्म थोड़ा बड़ा दिख रहा है। वैसे टी ट्वेंटी में देखोगे, टी ट्वेंटी में साठ रन भी बन जाते हैं तो कैप्टन के ऑप्शन बन जाते हैं। ओडीआई में ओडीआई में जो प्लेइंग इलेवन होते हैं उसमें एक न एक प्लेयर शतक या अस्सी रन तो बना ही देते हैं, वैसे प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन बनते हैं। तो इसके लिए आपको पिच रिपोर्ट देखने होंगे। पिच रिपोर्ट में अगर बैटिंग सपोर्ट पिच है तो आप बैट्समैन को स्टार्टिंग के बैट्समैन को बना सकते हो। दूसरा, आप लोग कई सारी कैप्टन वाइस कैप्टन में बनाने में गलती करते हो। सपोज that मान लेते हैं कि विराट कोहली को हमने आज के मैच में कैप्टन बनाया और हो सकता है फ्लॉप हो जाए, तो ये आज के मैच में फ्लॉप हो गए, तो अगले मैच में वैसे भी रोहित विराट कोहली का कैप्टन वाइस कैप्टन के जो सिलेक्शन है वो घटेंगे और ये कंसिस्टेंट प्लेयर हैं, लगातार परफॉर्म कर रहे हैं, तो आप अगले मैच में आप भी ड्रॉप कर देते हो, ऐसा आप लोग करते हो, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। अगर पहले मैच में आपने कैप्टन बनाया फ्लॉप हो गए और तो फिर अगले मैच में भी आपको इनको ही कैप्टन बनाना है, क्योंकि कोई बड़े प्लेयर हैं, कंसिस्टेंट है, अगर एक आध मैच में फ्लॉप जाते हैं तो वो अगले मैच में बैकअप जरूर करते हैं और अच्छे खासे परफॉर्म भी करते हैं। तो ऐसे प्लेयर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओ। सबसे पहला लॉजिक होता है कैप्टन का कि जब भी आप पहला मैच खेलते हो किसी भी सीरीज का, तो उसमें देखोगे कि जिसका सबसे ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज होता है वैसा प्लेयर अक्सर फ्लॉप हो जाते हैं। तो वैसे प्लेयर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ना बनाओ, क्योंकि हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर को आप कैप्टन बनाओगे तो आपको जीतने की चांस जो है बहुत ही कम रहते हैं। अगर आप वैसे प्लेयर को कैप्टन बनाते हो तो फिर आपको टीम जो है बहुत ही ज़्यादा यूनिक बनानी होगी और उसमें कई सारे बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना होगा। जैसे कि अगर ओपनर को कैप्टन बना रहे हो तो जो मिडिल में है जैसे कि के राहुल हो गए, उसी तरह आपको श्रेयस अय्यर हो गए, तो इस तरह के प्लेयर पे रिस्क लेना होता है। कंडीशन होगा कि अगर टॉप के बैट्समैन अच्छा खासा परफॉर्म कर रहे हैं तो ये जरूरी नहीं है कि मिडिल के बैट्समैन भी अच्छा खासा परफॉर्म कर जाए। अगर 10 मैच में एक मैच देखोगे कि टॉप के ही बैट्समैन परफॉर्म कर जाते हैं तो 10 मैच में एक मैच का कोई वैल्यू नहीं है। इसके लिए आपको जो है कुछ मैच में जहाँ पे नौ मैच में ऐसा कंडीशन लगता है तो ऐसे कंडीशन पे आपको प्लेयर पे ड्रॉप करना होगा। और इसी तरह आपको कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन करना होता है। लेकिन फिर भी आप यहाँ पे टीम कंपेयर नहीं समझ रहे हो तो आप नहीं समझ सकते कैप्टन वाइस कैप्टन। इसके लिए आपको पिच रिपोर्ट और प्लेयर के बैटल देखने होंगे। तो ऐसे प्लेयर का तो पता नहीं लगेगा, इसके लिए आपको टीम कंपेयर देखना ही होगा। और जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था टीम कंपेयर पे कि एक टीम स्ट्रांग है और एक टीम वीक है, तो ये दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन है। और इसमें जब वीक टीम पहले बैटिंग करेंगे तो आप टॉप ऑर्डर के बैट्समैन स्ट्रॉन्ग टीम के बैट्समैन को ले लो और इनके जो है बॉलर को ले लो, तो आपकी टीम बेस्ट रैंक करेगी, जिसमें इनके ऑलराउंडर मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है उनको ड्रॉप कर दो। वही स्ट्रॉन्ग टीम पहले बैटिंग करते हैं तो सबसे पहले वीक टीम के बॉलर को लिया जाता है, कुछ बॉलर को। लेकिन यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो वीक टीम पहले बैटिंग कर रहे हैं, तो जो आप लोग का कमेंट था कि मैं डिसाइड ही नहीं कर पा रहा हूँ कि कौन सा बॉलर स्टार्टिंग में बॉल करेंगे कौन सा मिडिल में करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो ओपोनेंट टीम है उनके प्लेयर प्लेइंग इलेवन को देखना है कि इनमें राइटी कितने हैं और इनमें लेफ्टी कितने हैं। अक्सर इनमें राइटी और लेफ्टी का कॉम्बिनेशन रहता है। मान लेते हैं अगर दोनों राइटी है और सामने वाली टीम में सबसे पहली बात है कि बॉलिंग स्टार्टिंग वही करते हैं जो पेसर होते हैं, स्पिनर कभी भी स्टार्टिंग बॉलिंग नहीं करते हैं। बहुत सारी टीम जैसे अफगानिस्तान है उसमें मुजीबुर रहमान जैसे प्लेयर कभी कभी स्टार्टिंग कर लेते हैं, लेकिन वहाँ पे अगर स्पिनर को ज़्यादा सपोर्ट रहता है ग्राउंड तब करते हैं। उसमें भी सामने वाले टीम में लेफ्टी रहते हैं तो खासकर करते हैं, तो वैसा कंडीशन रहता है। इनकी तरफ आप लेफ्टी और राइटी कॉम्बिनेशन देख लिए। अब इनकी तरफ बॉलर देखना है कि इनमें जो पेसर बॉलर है इनमें कितना राइट हैंडर और लेफ्ट हैंडर बॉलर है। लेफ्ट हैंडर अगर पेसर रहेंगे सामने वाली टीम में राइट हैंडर बैट्समैन ओपनिंग कर रहा करने आ रहे हैं, तो बस आप मान लेना कि जो लेफ्ट हैंडर बॉलर है वही स्टार्टिंग बॉल करने वाले हैं, क्योंकि लेफ्टी और राइटी का जो है गेस्ट में अच्छा परफॉर्म नहीं रहता है। अगर राइट दोनों स्टार्टिंग के बॉलर राइटी है तो फिर राइटी में आप देखना राइटी राइटी में कि स्टार्टिंग में दो ही कंडीशन होता है, एक बॉलर रहेंगे जो पावर प्ले में दो ओवर करेंगे और दो डेथ में करेंगे, लेकिन उसी में एक बॉलर ऐसे रहेंगे जो दो पावर प्ले में करेंगे और दो मिडिल में ही कर लेते हैं। जैसे इंडिया की तरफ से बुमराह है और सिराज है और शमी है, मान लेते हैं, तो बुमराह स्टार्टिंग में दो ओवर करेंगे, उसके बाद नहीं करते हैं, सीधा डेथ के लिए बैठ जाते हैं। उसी तरह सिराज है, सिराज और शमी दोनों डेथ के बॉलर है, लेकिन ज़्यादा कंडीशन रहता है कि सिराज स्टार्टिंग में बॉल करते हैं, अगर इनको विकेट मिलता है तो अक्सर सिराज से ही मिडिल में बॉल करा लिया जाएगा, ये मानकर चलो। तो फिर उस कंडीशन में मिडिल में जो शमी जुड़ेंगे तो शमी से डेथ कराया जाएगा। तो ऐसा होगा जो जो प्लेयर से विकेट मिलता है, जिस प्लेयर को विकेट मिलता है उस प्लेयर को अक्सर बॉल करा लिया जाता है। लेकिन ये बुमराह मैन बॉलर है तो इसलिए इनको डेथ में रखा जाएगा। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या होगा कि सामने वाला वीक टीम है और ये टी ट्वेंटी का मैच है बीस ओवर का, तो हो सकता है ये टीम पंद्रह ओवर में ही लिपट जाए। तो फिर यहाँ पे सबसे पहले बुमराह को कैप्टन नहीं बनाना है। अब यहाँ पे बात आती है सिराज का और शमी का, तो यहाँ पे फिर आपको पिच रिपोर्ट देखने हैं। पिच रिपोर्ट अगर स्पिनर सपोर्ट होगा तो फिर मिडिल में जैसे कि कुलदीप यादव बॉल करेंगे, अगर जडेजा है तो जडेजा बॉल करेंगे, तो ऐसे प्लेयर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। नहीं अगर पेसर सपोर्ट रहेगा तो यहाँ पे बुमराह और बुमराह, सिराज और शमी जैसे में सिराज को आप कैप्टन बना सकते हो। तो ये लॉजिक होता है, इस तरह से ट्रिक यूज किया जाता है और आप अपने तरीके से ग्रैंड लीग की टीम बनाया करो। जैसा कि आप ये मैच का रिकॉर्ड देख सकते हो, यहाँ पे आप लाइव देख सकते हो, ये वर्ल्ड कप का मैच है। यहाँ पे इंडिया पहले बैटिंग करके तीन सौ सत्तावन रन मारे थे, श्रीलंका इंडिया के खिलाफ वीक टीम है तो इनको पचपन पे ही ऑल आउट कर दिए। तो यहाँ पे बैट्समैन इंडिया पहले बैटिंग किए तो इंडिया के बैट्समैन तो इंपॉर्टेंट थे ही, जबकि बॉलर पचपन पे ही ऑल आउट कर दिए, वो भी मिडिल उन्नीस ओवर में ही। तो जो मिडिल के बॉलर होंगे उन्हीं को विकेट मिला होगा। सबसे बड़ी बात है कि इंडिया की तरफ से इंपॉर्टेंट कौन होंगे, तो देखो इंडिया के आठ विकेट गिरे हैं तो श्रीलंका के बॉलर इंपॉर्टेंट हुए होंगे, क्योंकि सिर्फ पचपन रन ही बने हैं। तो आप देख भी सकते हो यहाँ पे मिडिल के बॉलर को विकेट मिला होगा। आप स्कोर कार्ड में देख सकते हो कि इंडिया की तरफ से यहाँ पे देखो तीसरे नंबर पे समी बॉल करने आए थे, पांच विकेट मिला था, जबकि इंडिया जब बैटिंग किए थे श्रीलंका के बॉलर को जो विकेट मिला था तो श्रीलंका के बॉलर का, तो इंडिया के बैट्समैन का आप परफॉर्म देख सकते हो। इंडिया के बैट्समैन जो है स्टार्टिंग में ही विकेट गिरा था और अक्सर जो है जो वीक टीम को हल्के में लेकर स्टार्टिंग में विकेट स्ट्रॉन्ग टीम के गिरते हैं, लेकिन कब, जब इंडिया स्ट्रॉन्ग टीम पहले बैटिंग करते हैं। तो ये कंडीशन आप समझ गए। आप और भी मैच देख सकते हो, यहाँ पे भी इंडिया एक बड़ा स्कोर किए लेकिन इनका पांच विकेट गिरा। वही साउथ अफ्रीका को तिरासी पे ही ऑल आउट कर दिया, वो भी सत्ताईस ओवर में। तो इसमें भी आप देख सकते हो विकेट किसको मिला, तो यहाँ पे आप देखोगे मिडिल के ही बॉलर को विकेट मिला होगा। तो जैसे कि यहाँ पे जडेजा है, मिडिल में बॉल किए थे, पांच विकेट मिला, जबकि स्टार्टिंग के बॉलर को उतना विकेट नहीं मिला, जबकि ओवर कितना किए, पांच और चार। तो स्टार्टिंग के बॉलर और मिडिल में देखो लगातार जडेजा से सबसे ज़्यादा ओवर कराया गया। उसी तरह आप और भी कई सारे मैच देख सकते हो। यहाँ पे भी ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड के बीच मैच हुआ, तो यहाँ पे भी वैसा ही हुआ कंडीशन। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि ऑस्ट्रेलिया एक बड़ा स्कोर किए तीन सौ निन्यानवे, जबकि इनको सिर्फ इक्कीस ओवर में पूरा दस विकेट। ऑस्ट्रेलिया का आठ विकेट गिरा है, तो नीदरलैंड के बॉलर इंपॉर्टेंट हुए होंगे क्योंकि बॉलर को विकेट मिला है और वो भी कुछ ऐसे बॉलर जो थोक में विकेट निकाले होंगे। तो देखो एक ही बॉलर चार विकेट निकाला, हमने श्रीलंका का भी दिखाया, एक ही बॉलर पांच विकेट लिया। तो बॉलर इंपॉर्टेंट होते हैं वीक टीम का जब स्ट्रॉन्ग टीम पहले बैटिंग करते हैं, जबकि यहाँ पे भी आप देखोगे मिडिल के बॉलर को ही विकेट मिला होगा। तो जैसे कि जंपा है, आपको भी पता है स्पिनर है और मिडिल में बॉल करते हैं, इनको चार विकेट मिला। तो इस तरह से आपने देख लिया कि इस तरह का लॉजिक रहता है।
तो कैप्टन वाइस कैप्टन हमेशा बड़े प्लेयर को बनाए, मतलब कि जो बड़ा परफॉर्म करने में सक्षम हो। ऐसा नहीं कि कोई ऐसा प्लेयर है, एवरेज प्लेयर है, 25-30 रन बना देते हैं, तो आप वैसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओगे तो वो कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन ही नहीं बन पाएंगे मेगा ग्रैंड लीग में। खासकर वैसे प्लेयर को कैप्टन बनाए कि कोई ऐसा बड़ा प्लेयर है जो पिछले मैच में फ्लॉप चले गए हैं, लोग इग्नोर करने लगे हैं, तो फिर वैसे प्लेयर को आज बनाओगे तो आज के मैच में चलने की ज़्यादा संभावना रहेगी। वही कुछ ऐसे बॉलर जो प्लेइंग इलेवन में ऐड हो गए हैं, जो थोक में विकेट निकालते हैं, तो वैसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाए। खासकर टॉप ऑर्डर के बैट्समैन जो बड़े प्लेयर हैं तो वो पिछले मैच में नहीं खेले लेकिन आज के मैच में खेले, तो उस टॉस टाइम तक उनका सिलेक्शन लो रहता है और टॉस के बाद लोग उतना ध्यान नहीं देते हैं, इग्नोर करने लगते हैं और वैसे प्लेयर का परफॉर्म आने की ज़्यादा संभावना रहती है। प्लेयर का चेंज दो ही कंडीशन में होता है, क्योंकि या तो फ्लॉप प्लेयर को बैठाया जाता है तो वैसे प्लेयर को उस प्लेइंग इलेवन में ऐड किया जाता है जिसका अगेंस्ट में अच्छा परफॉर्म रहता है, उस वेन्यू पे अच्छा परफॉर्म रहता है, मतलब कि हेड टू हेड अच्छा परफॉर्म रहता है, तो वैसे प्लेयर प्लेयर का हमेशा परफॉर्म आने की संभावना रहती है। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आप सेफ बना रहे हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा यूनिक टीम बनानी होगी। अगर आप यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो तो आपको थोड़ा सेफ टीम लेकर चलना होगा। तो इस इन सारे पॉइंट को आप ध्यान में रखकर टीम बना सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन कर सकते हो। बाकी आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना और साथ में मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैच का जो प्रेडिक्शन वाला वीडियो आता है, किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है, किसको फ्लॉप करना है और कौन से प्लेयर ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, तो उसकी जानकारी आपको उसी में दिया जाता है, उस वीडियो में दिया जाता है प्रेडिक्शन वाले में। साथ में ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दिया जाता है। तो ये दो चीज़ जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कमेंट कर देना, वीडियो कैसा लगा। Okay, thank you.